नमस्कार, आप देख रहे हैं NBharat. मैं शिव शर्मा इसमें RLD के मुख्यालय पर मौजूद है। तो हमारे साथ मौजूद है राष्ट्रीय RLD के राष्ट्रीय महासचिव Trilok Tyagi जी से हम बात करेंगे। सर, आज आपकी प्रेस वार्ता हुई और आपने लगातार किसानों के मुद्दे पर बात की, क्या कहना है आपका? आप BJP के साथ में आए हुए तो आपसे किसानों को कितना लाभ मिल रहा है?
देखिए, किसानों को ये लाभ मिल रहा है जो मोदी जी पहले से देते आ रहे हैं।
जी
एक उदाहरण तो यही है कि अभी योगी जी ने बिजली के बिल माफ़ कर दिया ट्वेल्वों का, तो ये हमारी जीत है।
जी जी बिल्कुल
जो हम लगातार मांग कर रहे थे कि किसानों के बिजली का बिल ना लिया जाए, वो अब माफ़ कर दिया।
जी
अब किसानों को पहले से ही सिंचाई में नहर की बिजली तो पानी फ्री मिल रहा था, अब ट्वेल्व का भी पानी फ्री मिलेगा।
जी।
ये लोकदल की जीत है और लोकदल क्या एनडीए की जीत है। और मैं आपके माध्यम से योगी जी को इस बात का बधाई देना चाहता हूँ।
तो सर, ये बिल जो माफ़ किया गया ये अभी के लिए माफ़ किया गया, ये हमेशा माफ़ रहेगा?
अब देखिए, अभी तो हर साल वो बजट में आता है पैसा, बजट में आया है पैसा, तो आगे बजट बनता रहेगा, वो होगा, वो प्रयास रहेगा।
जी
उसमें मैं तो चीफ मिनिस्टर नहीं हूँ, मैं कह दूँ कि पाँच साल को माफ़ कर दिया है, हम मैं ऐसे कोई बयान नहीं दूंगा, पर हाँ संभावना यही है कि लगातार रहेगा।
जी। सर, किसान सम्मान निधि जो मोदी जी देते हैं उससे किसानों को कितना लाभ मिलता है?
अब देखिए, जो ना मिलने से तो कुछ मिल रहा है।
जी
अब वो कह रहे हैं कि हमें हर हर दफ़े बीस हज़ार करोड़ देते हैं, तो बीस हज़ार करोड़ तो उनके किसानों के, देश भर के गरीब किसानों के खाते में जा रहा, सब किसानों को नहीं जाता वो।
जी। लेकिन विपक्ष तो इस पे सवाल उठाता है कि 6000 किसान को दे देने से क्या उसकी समस्याएं दूर हो जाएंगी?
देखिए, विपक्ष तो हर चीज़ पे सवाल उठाएगा। मान लो मैं बीमार हूँ और मुझे दवा मिल जाए तो वही मेरी मदद है, दवा नहीं मिले तो जांच फ्री हो जाए वो भी मदद है, दवा जांच भी ना हो और दवा भी नहीं मिले तो डॉक्टर साहब राम आशीष राय मेरा हाथ ही देख लें, हाथ पकड़ के उसकी फीस ना लें, तो कुछ तो हो।
जी जी जी। Rashtriya lok dal सर किसानों के लिए ही लड़ती रही है और अब Rashtriya lok dal जो है BJP के साथ में आ गई है, तो कितना लाभ मिलेगा अभी Rashtriya lok dal को?
देखिए, Rashtriya lok dal के लाभ का सवाल नहीं है। बेसिकली लोकदल चौधरी चरण सिंह के सिद्धांतों पे चलता है।
जी
चौधरी चरण सिंह के लिए ग्रामीण भारत ही, वो कहते थे ग्रामीण ही भारत असली भारत है।
जी
और ग्रामीण भारत में सत्तर अस्सी परसेंट, पहले अस्सी रहते थे, अब सत्तर पिचहत्तर परसेंट लोग रहते हैं।
जी
उनकी कल्याण का काम ज़मीन पे रखा हुआ है। खेत में अगर पैदा होगा तो जो गांव में रहने वाले जो दूसरे लोग हैं, दूसरे पेशे के लोग हैं, उनके पास भी पैसा जाएगा।
जी।
और जब किसान की जेब में पैसा नहीं होगा तो जो कस्बों के व्यापारी हैं वो भी मक्खी मारेंगे। किसान की जेब में पैसा होगा तो कपड़ा, साइकिल, जूता, तमाम सामान बाजार से खरीदेगा। अगर उसके पास पैसा नहीं होगा तो हमारे रोहित अग्रवाल अपने घर पर बैठे रहेंगे और बर्तन फैक्ट्री बंद हो जाएगी, मैं कह रहा हूँ इनके सामने। तो किसान की जेब में पैसा आना चाहिए और पैसा किसान की जेब में आएगा, ये लोकदल का प्रयास है।
तो सर आज जी जी। अच्छा, मोदी जी ने सर कहा था किसानों की आय 2022 तक दोगुनी कर देंगे, उसका कहीं पर कोई असर नहीं नजर आ रहा है।
अब यार पुरानी बातों का मैं कहाँ जवाब दूंगा, मैं तो अब आया हूँ एनडीए में, मुझसे तो आगे की बातों का जवाब लेना पुरानी।
चलिए सर, ये बताइए कि आज आपके Rashtriya lok dal में कई पदाधिकारी, कई कार्यकर्ता जो सम्मिलित हुए, कितना लाभ मिला इससे पार्टी को?
देखिए, इसका लाभ ये है कि हमारे साथ बहुत बड़े वरिष्ठ लोग आए, हमारे साथ पुरुष भी आए, महिलाएं भी आए और बुंदेलखंड का एक बड़ा नाम अंचल अर्जरिया हमारे साथ जो बुंदेलखंड विकास परिषद चलाते हैं।
जी
एक यहाँ लखनऊ के आसपास एक बड़ा इदारा है मुस्लिम का, उसके मौलाना हमारे यहाँ आए हैं। हमारे साथ जा, ना, जावेद हैं, जौनपुर के बड़े नेता, वो ज्वाइन किए हैं। हमारे पास ब्राह्मण समाज के नेता हैं, उन्होंने ज्वाइन किया है और बहुत लोगों ने ज्वाइन किया, इतने लोगों ने ज्वाइन किया है। आ, मैं उनका नाम भी सबको आपको नहीं बता सकता, ये लोग प्रेस में भेजेंगे। अभी ये बैठी हैं हमारे पास, सबसे पहले ज्वाइन करी थी और महिलाओं की एक बड़ी टीम हमारे साथ आई है। तो ये कुन, हमारा कुनबा बढ़ता जा रहा है और वो बढ़ता जा रहा है और आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ रहा है, उसको आगे बढ़ाने का काम हम कर रहे हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका। तो ये थे Rashtriya lok dal के राष्ट्रीय महासचिव Trilok Tyagi जी, जिन्होंने सीधी तौर पर किसानों के मुद्दे पर बात की और जिस कदर RLD में युवाओं के नए कार्यकर्ताओं के जुड़ने से जो हौसला है वो साफ तौर से देखा जा रहा है। बकाया आप जुड़े रहिए कैमरामैन सुमित के साथ, शिव शर्मा लखनऊ से।